काम की बात Vishnu Goyal के साथ। नमस्कार, काम की बात Vishnu Goyal के साथ में आप सभी का स्वागत है। दर्शकों, जैसे कि हम बात कर रहे हैं प्रशासन शहरों के संग अभियान के महत्वपूर्ण बदलावों के बारे में, और हम सब जानते हैं कि नगर निकाय के ज्यूरिडिक्शन का जो एरिया है वो बहुत ही बड़ा है और इसमें कुछ ऐसी लैंड हैं जिनका स्टेटस है agriculture. और अब बात करें कि जब agriculture land जहाँ पे खेती हो रही है वहाँ का कृषि मालिक या कृषक खातेदार अपने रहने योग्य साथ ही साथ उस भूमि पर एक छोटा सा आवास बनाना चाहता है, यानी कि खेती के साथ साथ वो अपने रहने योग्य एक भवन बनाना चाहता है, तो इसके क्या प्रावधान है, आज हम इन बातों पर चर्चा करेंगे। और इसीलिए आज हमारे साथ मौजूद हैं हमारे एक्सपर्ट, वित्तीय सलाहकार, सरकारी पॉलिसीज के एक्सपर्ट Vishnu Goyal जी। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपसे पूछते हैं वही महत्वपूर्ण सवाल कि यदि कोई कृषक अपनी खेती योग्य भूमि पर खेती के साथ साथ अपने रहने योग्य उस बड़ी भूमि पर एक छोटे से स्थान पर आवास बनाना चाहता है, तो प्रशासन शहरों के संग अभियान के तहत इसके क्या प्रावधान हैं?
प्रशासन शहर के संग अभियान स्थानीय निकायों की नगरीय सीमा के अंदर लागू किया जा रहा है। और मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो भी स्थानीय निकाय की नगरीय सीमा है वो उसके मास्टर प्लान के अकॉर्डिंगली है, और जो मास्टर प्लान बना हुआ है वो काफ़ी बड़े एरिया का मास्टर प्लान बना हुआ है। यानी स्थानीय निकायों का जो ज्यूरिडिक्शन है, स्थानीय निकाय के अंदर नगर पालिका, नगर परिषद, यूआईटी, JDA, ये सभी सभी शामिल है। इनका जो ज्यूरिडिक्शन है वो काफ़ी बड़ा है। आप देखेंगे अजमेर रोड पे गाड़ोता तक JDA का ज्यूरिडिक्शन है, दिल्ली रोड पर लखेड़ तक ज्यूरिडिक्शन है, इधर सीकर रोड पे चोमू से आगे गोविंदगढ़ तक JDA का एरिया है, और साउथ के अंदर टोंक रोड पे हम देखेंगे कि शिवदासपुरा तक JDA का एरिया है। इसी तरह से बहुत सारी जो स्थानीय निकाय है, नगर पालिका का एरिया है, वो काफ़ी बड़ा एरिया है। और हम देखते हैं कि इतने बड़े एरिया में जो भी है आबादी लैंड वो बहुत कम होती है और पर्टिकुलर कुछ ही जगह पे डेवलपमेंट हुआ हुआ है, और बहुत सारी लैंड अभी agriculture land है, वहाँ agriculture हो रही है। तो प्रशासन शहर के संग अभियान में एक महत्वपूर्ण बदलाव किया गया है कि जो agriculture land है वहाँ जो खातेदार है, कृषक है, वो अपने रहने के लिए वहाँ मकान बनाना चाहता है। तो हम जानते हैं कि कोई भी कृषि भूमि है, यानी नॉन agriculture एक्टिविटी नहीं करते हैं। आज यदि हम किसी भी कृषि भूमि में अपने रहने के लिए मकान बनाना चाहते हैं तो वो इलीगल है, उसके लिए हमें लैंड कन्वर्ट करानी पड़ेगी। सरकार ने प्रशासन शहर के संग अभियान में एक महत्वपूर्ण प्रावधान किया है, यदि आपके पास agriculture land है, आप उस पर अपने रहने के लिए मकान बनाना चाहते हैं तो आपको स्थानीय निकाय के अंदर आवेदन करना है। आवेदन करने के बाद में जितनी बड़ी आपके पास ज़मीन है, लेकिन आप जिस एरिया में, जिस पोर्शन में आप अपना मकान बनाना चाहते हैं उसके लिए आपको अप्लाई करना है, और उतने एरिया का नाइन्टी ए किया जाएगा और उसके अधिकार स्थानीय निकाय में समर्पित हो जाएंगे।
स्थानीय निकाय में जब एक बार अधिकार उस पर्टिकुलर लैंड के समर्पित हो गए तो आपको जो भी निर्धारित चार्जेज है, निर्धारित चार्जेज के बारे में बताना चाहता हूँ कि केवल दो तरह के निर्धारित चार्जेज आपको जमा कराना है, प्रीमियम राशि और लीज राशि, ये आपको जमा कराना है। उसके बाद में उस पर्टिकुलर एरिया का आपको फ्री होल्ड पट्टा जारी कर दिया जाएगा।
सर, आपने ये जो प्रावधान के बारे में बताया, ये प्रावधान तो बहुत अच्छा है, लेकिन जब बात करते हैं नब्बे ए के पट्टे की, तो नब्बे ए का जो प्रावधान है इसमें समय भी बहुत लगता है और इसमें शुल्क भी बहुत लगता है। और खासकर एक समस्या जो अक्सर देखी जाती है कि जो Agriculture Land है वो बहुत बड़ी है और इस पर आवास बनाने के लिए एक छोटी सी भूमि का नक्शा हमें बनाना होता है, लेकिन जब इतनी बड़ी भूमि है तो उसके नक्शे का लेआउट कैसे बनेगा, इन सारी बातों के बारे में आप हमें बताइए।
सबसे पहले मैं आपको ये स्पष्ट करना चाहता हूँ कि हमारे पास कोई भी Agriculture Land है, हम उसको नॉन agriculture पर्पज के लिए यूज में करना चाहते हैं। जैसे अभी हमारी Agriculture Land हम उस पर आवास बनाना चाहते हैं तो वो नॉन agriculture पर्पज ही हो गया। जब हमारी कोई Agriculture Land है, हम उसको नॉन agriculture पर्पज के लिए यूज करना चाहते हैं तो उसके चार चरण होते हैं। सबसे पहले हमें नाइन्टी के लिए अप्लाई करना पड़ता है, फिर उसका लेआउट प्लान पास होता है। लेआउट प्लान पास होने के बाद में यदि वो उसका एरिया बड़ा है, मतलब जो स्थानीय निकाय के अधिकार में नहीं है, तो वो गवर्नमेंट के पास सिंगल पट्टे की परमिशन के लिए जाता है और उसके बाद में आपको उसका पट्टा स्थानीय निकाय के द्वारा जारी किया जाता है। अब जो सरकार ने महत्वपूर्ण बदलाव किया है कि यदि आपके पास कोई भी Agriculture Land है, आप उस पर अपने रहने के लिए आवास बनाना चाहते हैं, तो आपको केवल दो ही प्रोसीजर फॉलो करना है। सबसे पहले आपको नाइन्टी ए के लिए अप्लाई करना है, आपका प्रकरण के लिए आपका लेआउट प्लान पास नहीं कराना है, गवर्नमेंट के पास परमिशन के लिए नहीं जाएगा और आपको पट्टा जारी कर दिया जाएगा। यानी जो नाइन्टी ए में जो समय लगता है उतना समय आपका नहीं लगेगा, आपको केवल नाइन्टी ए के लिए अप्लाई करना है। और जहाँ तक चार्जेज की बात है तो नाइन्टी ए में काफ़ी चार्जेज लगता है, आपने सही कहा है, लेकिन जो हम ये पट्टा जा दे रहे हैं, कृषकों को दे रहे हैं, खातेदार को दे रहे हैं, Agriculture Land पे हम जो पट्टा दे रहे हैं, उसके अंदर केवल मैंने आपको बताया था कि दो ही तरह के चार्जेज लगते हैं, प्रीमियम राशि और लीज राशि, बस। इसके अलावा जो एक्सटर्नल डेवलपमेंट चार्जेज होते हैं, इंटरनल डेवलपमेंट चार्जेज होते हैं और कई चार्जेज होते हैं, वो कोई भी चार्जेज आपको जमा नहीं कराने। एक और महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जैसा कि आपने कहा कि Agriculture Land तो काफ़ी बड़ी होती है, तो हम कहाँ, मतलब कौन से एरिया को हम अप्लाई करें कि, कि जिससे हमें उसका पट्टा मिल जाए। तो मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट ने ऐसा कोई फिक्स नहीं किया है। आपकी लैंड है, आप कहीं भी उस पर पट्टा लेना चाहते हैं, पाँच बीघा ज़मीन है, दस बीघा ज़मीन है, आप जहाँ पे मकान बनाना चाहते हैं पर्टिकुलर उस लैंड के लिए आप अप्लाई कर दीजिए और आपको पर्टिकुलर उसी लैंड का पट्टा जारी कर दिया जाए।
ये तो बहुत ही अच्छा प्रावधान है सर कि कोई भी व्यक्ति इस पट्टे को लेने के बाद नियमानुसार अपनी कृषि भूमि पर अपना आवास बना सकता है। लेकिन सर एक सवाल और उठता है कि जब बात भूमि की आती है तो क्या कुछ इस प्रकार की भूमि भी है कि जिन पे सरकार द्वारा किसी प्रकार का प्रतिबंध लगाया गया हो या किसी भी प्रकार की भूमि पर वह अपना आवास बना सकता है?
सरकार ने यह प्रावधान बहुत अच्छा बनाया है और मैं आपको स्पष्ट करना चाहता हूँ कि जो ये प्रावधान है स्थानीय निकाय की नगरीय क्षेत्र की सभी प्रकार की एग्रीकल्चर भूमि पर यह लागू होता है, परंतु जो भी प्रतिबंधित भूमि है, प्रतिबंधित एरिया है, उस पर यह प्रावधान लागू नहीं होगा। अब आप सोच रहे होंगे कि सर ये प्रतिबंधित एरिया क्या है, प्रतिबंधित भूमि क्या है, तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यदि आपकी लैंड कोई भी जो नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अंदर आ रही है, स्टेट हाईवे का है, इंडियन रोड कांग्रेस के अनुसार आ रही है, तो वहाँ पर यह प्रावधान लागू नहीं होगा। यदि आपकी लैंड गवर्नमेंट ने एक्वायर कर ली है किसी भी प्रोजेक्ट के लिए, तो ये प्रावधान लागू नहीं होगा। यदि आपकी लैंड किसी भी हाई पावर टेंशन लाइन के नीचे आ रही है या किसी भी गैस लाइन के जुरिडिक्शन में आ रही है, तो ये प्रावधान लागू नहीं होगा। इसके अलावा यदि आपकी लैंड अब्दुल रहमान प्रकरण से प्रभावित है, तो आप सोच रहे होंगे कि अब्दुल रहमान प्रकरण क्या है, तो ये सुप्रीम कोर्ट का एक केस है जिसमें यह डिसीजन दिया गया है, यदि आपकी ज़मीन कोई भी लैंड है जो नदी, नाला, तालाब, वन भूमि से प्रभावित है, तो उस पर यह प्रावधान लागू नहीं होगा। इसके अलावा यदि आपकी लैंड यहाँ पर है, वहाँ वाटर बॉडी आ रही है, फॉरेस्ट एरिया में आ रहा है, या कोई भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के जो रेस्ट्रिक्टेड एरिया है तो वहाँ पर है, तो वहाँ पर यह प्रावधान लागू नहीं होगा। तो आप कोई भी लैंड है जिस पे आप आवास बनाना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले ये कंफर्म करना है कि वो रेस्ट्रिक्टेड एरिया में तो नहीं आ रही है। यदि रेस्ट्रिक्टेड एरिया में आ रही है तो ये प्रावधान लागू नहीं होगा।
सर, जैसा कि आपने हमें बताया कि इस महत्वपूर्ण बदलाव के माध्यम से आप अपनी कृषि भूमि पर आप अपना आवास बना सकते हैं, लेकिन बात अगर हम करते हैं ग्रामीण एरिया की तो वहाँ पर 500 मीटर की भूमि का रिस्ट्रिक्शंस है। क्या अर्बन एरियाज में भी इस प्रकार की भूमि के क्षेत्र का कोई रिस्ट्रिक्शंस है? अगर है तो आप अवगत कराइए।
सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो एरिया स्थानीय निकाय के जुडिक्शन से बाहर है, यानी रूरल में है, ग्रामीण में है, तो वहाँ पर है कि कोई भी कृषक अपनी agriculture land पर रहने के लिए मकान बनाना चाहता है तो वो मैक्सिमम 500 मीटर तक के अंदर मकान बना सकता है, आवास बना सकता है। लेकिन अर्बन एरिया के अंदर ऐसा कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। आपकी कितनी भी बड़ी ज़मीन है, आप कितना भी बड़ा एरिया है जिसमें अपना रहने के लिए मकान बना सकते हो, ये आपकी चॉइस पर है। यहाँ पर इस तरह का कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है। आप चाहो तो 500 मीटर के लिए, आप चाहो 2000 मीटर के लिए, आप चाहो 1000 मीटर के लिए, जैसी आपकी रिक्वायरमेंट है वैसा आप अपने हिसाब से आवास का पट्टा ले सकते हैं। लेकिन आपको एक काम करना होगा, जो भी आपकी ज़मीन है, जहाँ जिस पे एरिया है जिस पे आप उसको आवास बनाना चाहते हैं, तो आपको वही अप्लाई करना है। आप उसका डायमेंशन बना के कि मुझे इतनी ज़मीन है इसमें मैं अपना आवास बनाना चाहता हूँ, उसके लिए आपको अप्लाई करना है। यहाँ पर सरकार ने किसी भी तरह का एरिया का कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं दिया है।
सर, ये तो आपने हमें बहुत ही अच्छी बात बताई है कि हम कितनी भी भूमि पर अपना आवास बना सकते हैं, लेकिन सर बात ये है कि हम agriculture land पे अगर अपना आवास बनाते हैं तो इसके हमें क्या फ़ायदे हैं?
सरकार ने जो ये प्रोविजन किया है उससे आपको काफ़ी फ़ायदा है।
सबसे बड़ा फ़ायदा तो यह है कि यदि आपकी Agriculture Land है, आप उस पर रेजिडेंशियल बनाना चाहते हैं, तो अभी तक क्या हो रहा था, आप अपनी Agriculture Land है और आप उस पर रेजिडेंशियल बना रहे थे बिना किसी परमिशन के लिए, तो वो इलीगल था, क्योंकि Agriculture Land को हम agriculture पर्पज़ के लिए यूज कर सकते हैं। यदि आप उस पर रेजिडेंशियल बना रहे हैं तो वो नॉन agriculture कहलाया जाएगा। तो ये प्रावधान लागू होने से आप जहाँ पर रेजिडेंशियल बनाना चाहते हैं उस एरिया के पट्टे के लिए अप्लाई कीजिए, तो आप लीगली उसके ऊपर अपना हाउस बना सकते हैं। दूसरा, यदि आपके पास रेजिडेंशियल पट्टा है तो बैंक आपको लोन भी दे देगा। Agriculture Land पे बैंक केवल agriculture पर्पज के लिए लोन देता है, और यदि आपके पास रेजिडेंशियल पट्टा है स्थानीय निकाय का तो वो लोनेबल हो जाएगा। बैंक से आप हाउसिंग लोन प्राप्त कर सकते हैं और इससे आपको जो हाउसिंग लोन लेंगे उसमें आपको इनकम टैक्स में भी बहुत बड़ी रिबेट मिल सकती है। थर्ड जो फ़ायदा मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो बहुत बड़ा फ़ायदा है कि आपके पास यदि रेजिडेंशियल का पट्टा है तो रेजिडेंशियल के अंदर जो चीज़ एक्टिविटीज परमिटेड है आप वो उसका काम कर सकते हैं। रेजिडेंशियल के अंदर आप पेइंग गेस्ट का लाइसेंस ले सकते हैं, गेस्ट हाउस का लाइसेंस ले सकते हैं और ऑफिशियल उसको रन कर सकते हैं। हम देख रहे हैं कि कोविड के बाद से फार्म टूरिज्म बहुत डेवलप हो रहा है और यदि आपके पास Agriculture Land है, आप उस पर रेजिडेंशियल का आपने पट्टा ले लिया है और आपने कुछ रूम वहाँ एक्स्ट्रा बना लिए हैं, तो उसको एज ए फार्म टूरिज्म के रूप में, पेइंग गेस्ट के रूप में आप काम में ले सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद विष्णु जी सर, आपने बहुत ही अच्छे तरीके से हमें ये बताया कि हम किस प्रकार से Agriculture Land पर अपनी भूमि पर हम रहने के लिए अपना आवास बना सकते हैं। तो ऐसी और भी अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर के हम आपके लिए हाजिर होंगे, तो जुड़े रहें आप हमारे साथ काम की बात Vishnu Goyal के साथ में। धन्यवाद। काम की बात Vishnu Goyal के साथ।